देखो उने शायद आज पार्टी जोईन किये, करेंगे मतलब और वो रिजाइन देने आ रहे हैं तो ये उनका व्यक्तिगत फैसला है, पर्सनल चोईस हैं कि वो पार्टी में जाना चाहते हैं बाकी मेरा मानना ये है कि कईना कई हमें त्याग कर देना चाहिए और बाकी जो अमारा जो अंदोलन था, जो बेन बेटियों की लड़ाई थी, वो उसको गलत रूप ना दिया जाए मैं अभी भी उस पर डटके खड़ी हूँ, महिलाओं के लिए जो रैसलिंग में जो सोशन होता था और जो हमारा अंदोलन है वो अभी मेरी तरफ से बिल्कुल जा रही है और बस मैं यही कहना चाहूंगी कि मैं हमेशा से रैसलिंग के लिए सोचती है, यह रैसलिंग के हिद में काम करती है, यह और हमेशा करती रहूंगी मेरे पास भी ओफर आए बड़े, लेकिन मुझे यह था कि मैं जिस चीज से जुड़ी हूं, जो मैंने एक अच्छी शुरुआत की है, मैं उसको पूरा लास तक लेकर जाऊं, और जब तक जो है फेडरेशन हमारी क्लीन नी हो जाती, बैंड बेटियों का शोशन बंद नी ह है, उनको लगा कि उनको वहां बहतर दिखाई दे रहा है, तो उन्होंने वह चीज फैसला लिया है, मैं यह कहना चाहूंगी, कि जो आंदोलन है, उसको गलत रूप ना दिया जाए, उन्होंने चाहे, आज रिजाइन दे दिया हो, पार्टी में जाने के लिए, लेकिन Agreault अलिवात से मकसद था, दरणा शुरू करा, जब से मेरा मकसद नहीं था, कि मैं कि सी euh Advisory से हैं, लेकिन ऐसा नहीं था, जो लड़ाई है, वह जैनुवन है और वह जारी रहेगी, देखो, मैं तो नौन-íanat हुँं, मैं तो अपना रेलवे कि एक ही आदमी से थी वो ब्रेजबूशन है कि उसकी उसने बैन बेटियों का सोशन किया था तो लड़ाई मेरी उसी तक है मेरी किसी पार्टी से कोई व्यक्तिगत रूप से ना कोई जुड़ाव है ना कोई द्वेश है व्यक्तिगत नहीं जाई नी गोट मांगने के लिए देखो मैं पॉलिटिकल हुई नहीं मैं किसी स्पेशल पार्टी के साथ हुई नहीं तो